Alright students, uh, my name is Ritesh, uh, Ritesh Dhaiya. I am a BTech in, uh, in Electrical Engineering from IIT Delhi. और uh, इसके साथ हम चालू कर रहे हैं अपना नीट क्रैश कोर्स। सो आज हम बात करने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके नीट के एग्जाम के हिसाब से, which is called unit and dimension. ये हम अपने इंट्रोडक्शन में बात कर चुके हैं कि यूनिट एंड डायमेंशन का मिनिमम एक सवाल आना आपका पक्का लाजमी है, पक्का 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 आ रहा है और चैप्टर कतई मुश्किल नहीं है, इसको हमें बहुत अच्छे से करने की ज़रूरत है। So let's start our chapter of unit and dimension. इसी का एक और सेकंड पार्ट बनता है जिसको हम कहते हैं errors. I will create a separate video for that, अपने एरर्स वाले सेक्शन uh, के लिए। सो, इसमें सिर्फ और सिर्फ हम यूनिट और डायमेंशंस की बात करेंगे। नाउ सबसे पहले अगर हम बात करें फिजिकल क्वांटिटी की, सो uh, इसको हम ये कहते हैं कि जब भी हम फिजिक्स पढ़ते हैं तो फिजिक्स पढ़ने के लिए, अच्छे से उसको समझने के लिए, लॉज डिफाइन करने के लिए हम कुछ क्वांटिटीज डिफाइन करते हैं which are called physical quantities. और सारे फिजिक्स की अपने इक्वेशन, लॉज, इन सारी और हर चीज़ जो भी हम मेजर करते हैं इन फिजिकल क्वांटिटीज के टर्म में मेजर करते हैं। So when we say physical quantity, we say a quantity which can be measured, बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है, which can be measured and by which and by which various physical happenings can be explained and express in form of laws, this is called physical quantity. तो अपनी फिजिकल क्वांटिटी वो होएगी जिसको पहली चीज़ तो हम मेजर कर सकें और उसके टर्म में अपने फिजिक्स की सारी क्वांटिटीज और फिजिक्स के सारे लॉज हम एक्सप्रेस कर सकें। Now types of physical quantity, कितने तरह की फिजिकल क्वांटिटी होती है उसको एक बार क्विकली ओवरव्यू कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम कहते हैं रेशो या फिर न्यूमेरिकल ओनली। ये वो क्वांटिटीज हैं जहां पे हमने सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल वैल्यूज की बात करनी है। सो फॉर एग्जाम्पल अगर हम कह रहे हैं जैसे दो लीटर पेट्रोल, उसका जो दो पार्ट है, टू लीटर पेट्रोल की बात करें तो टू जो है वो that is called आपका न्यूमेरिकल वैल्यू। uh, उसके बाद इसके एग्जाम्पल हो सकते हैं रिलेटिव डेंसिटी। अगर हम फिजिक्स में बात करें, रिलेटिव डेंसिटी, रिलेटिव डेंसिटी जब हम कहते हैं तो ये आपकी दो डेंसिटीज का रेशो है। So density of iron with respect to water. अब ये सिर्फ और सिर्फ आपकी जो वैल्यू आएगी डायमेंशनलेस और यूनिटलेस क्वांटिटी होगी, because ये सिर्फ और सिर्फ रेशो है। Then आपका स्ट्रेन, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, ये सारे आपके रेशोज हैं, ये न्यूमेरिकल वैल्यू ओनली होएगा यहाँ पे। आ, उसके बाद हम बात करते हैं स्केलर या फिर मैग्नीट्यूड जिसमें हो, या फिर इसमें डायरेक्शन नहीं होता है अपना, सिर्फ आपकी न्यूमेरिकल वैल्यू और फिजिकल क्वांटिटी में न्यूमेरिकल वैल्यू प्लस एक यूनिट होएगी। जैसे दो लीटर पेट्रोल में अब दो और लीटर की अगर हम बात करें तो ये आपकी क्वांटिटी हो गई जिसमें दो आपका न्यूमेरिकल वैल्यू और लीटर आपका यूनिट है। आ, लीटर जो आज से हमें पता है वॉल्यूम का वो है, जैसे मैं बात करूं लेंथ है किसी रूम की लेंथ है, किसी टेबल की लेंथ है दो मीटर। दो मीटर का मतलब हो गया दो आपका न्यूमेरिकल वैल्यू, मीटर आपकी उसकी यूनिट हो गई। नेक्स्ट आती है यहाँ पे वेक्टर्स। वेक्टर्स को हम अपने अलग चैप्टर में डिटेल में पढ़ेंगे। वेक्टर्स वो क्वांटिटी है जिसमें मैग्नीट्यूड भी है और डायरेक्शन भी है। बड़ा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से वहाँ जाना है तो मुझे पता होना चाहिए कि उसमें कितनी दूर जाना है और प्लस किस दिशा में जाना है, किस डायरेक्शन में जाना है, तो वो आपकी वेक्टर क्वांटिटीज हो जाएंगी। I hope ये चीज़ आपको समझ में आई। ये आपके फिजिकल क्वांटिटीज के तीन टाइप हो जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करते हैं fundamental and derived quantities. So fundamental quantities हम ही कहते हैं कि पूरे फिजिक्स को अगर हम डिवाइड करें, पूरे फिजिक्स को हमने कहा है कि सेवन क्वांटिटीज के बेसिस पे हम यहाँ पे कह सकते हैं कि हर फिजिक्स की जो इक्वेशन है, लॉ है या कोई भी आपकी टर्म है, वो इन सेवन फंडामेंटल क्वांटिटीज के टर्म में हम डिफाइन कर सकते हैं। वो उसको हमने कह दिया फंडामेंटल क्वांटिटी। फॉर एग्जाम्पल आपका mass, length, time, temperature, current, luminous intensity and amount of substance, ये हमने कह दिया फंडामेंटल या फिर बेस यूनिट हो गई। इसके अलावा दो और सप्लीमेंट्री यूनिट है जिसको हम कहते हैं जिसको हम कहते हैं रेडियन एंड स्टेरेडियन। रेडियन और स्टेरेडियन ये आपकी दो सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज हो जाएंगी। सो इन सेवन प्लस टू के बेसिस में, सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज के बेसिस पे हम किसी भी फिजिकल क्वांटिटीज को जो अपने फिजिक्स में एग्जिस्ट करती है उनको हम डिफाइन कर सकते हैं। That's what say. Unit which can be expressed in term of fundamental units, they are called derived units. Now इन्हीं फंडामेंटल के बेसिस पे जब हम फर्दर uh, अपनी अलग-अलग यूनिट्स को डिराइव करते हैं उनको हम डिराइव्ड यूनिट कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल लेंथ, अगर आपको किसी एक चीज़ का लेंथ नापनी है तो लेंथ तो आपकी फंडामेंटल हो गई। लेंथ मल्टीप्लाइड बाय लेंथ यानी कि लेंथ स्क्वायर यानी कि आपका एरिया जो आएगा वो डिराइव्ड क्वांटिटी हो गई फंडामेंटल लेंथ के बेसिस पे। नाउ एक और क्वांटिटी हो सकती है जिसको आप कह सकते हैं लेंथ क्यूब। लेंथ क्यूब का मतलब है length multiplied by length multiplied by length, तो this becomes volume. सो ऐसे फर्दर क्वांटिटी है जैसे मीटर पर सेकेंड, इसको हम कहते हैं लेंथ पर यूनिट टाइम, या फिर फोर्स हो गया, ये फोर्स आपने कितना अप्लाई कर रखा है, ये सारी आपकी डिराइव्ड यूनिट है। तो इन्हीं सेवन फंडामेंटल के बेसिस पे we define so many others और थाउजेंड्स ऑफ क्वांटिटीज हम फिजिक्स में uh, इनके बेसिस पे हम डिफाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट uh, यहाँ पे बात करते हैं हम सिस्टम ऑफ यूनिट्स की। सो ओवर the years अलग अलग कंट्रीज में, अलग अलग कल्चर्स में अलग अलग सिस्टम ऑफ यूनिट हम कंसिडर करते आए हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक आपका सिस्टम ऑफ यूनिट होता है जिसको आप कहते हैं सी जी एस। सी जी एस में लेंथ को हम सेंटीमीटर में नापते हैं, वेट जो भी आपका मास है उसको हम ग्राम में नापते हैं और ऐसा आपका टाइम यूनिट हो गया। एक होता है आपका M K S system. M K S में हम लेंथ जो उसको मीटर में नापते हैं और आपका वजन जो हो गया है जिसको हम मास कहते हैं वो किलोग्राम में और सेकंड में हो गया। एक आपका एफ पी एस सिस्टम होता है। एफ पी एस सिस्टम में हम कहते हैं फुट पाउंड्स सेकंड, तो आपकी लेंथ जो है फुट में नापते हैं और आपका मास जो है चीज़ों का वो पाउंड में आएगा और आपका सेकंड में आएगा। ना ओवर the years इनके ऊपर बहुत कंफ्यूजन रहा है, इंग्लैंड में कुछ यूज़ हो रहा है, फ्रांस में कुछ यूज़ हो रहा है, अमेरिका में कुछ यूज़ हो रहा है। सो इनको हमने कंसोलिडेट करके हमने एक सिस्टम क्रिएट किया है जिसको हम कहते हैं सिस्टम इंटरनेशनल। और ये आप पूरे फिजिक्स में this is what we try कि आपका पूरे ऑल ओवर the world her country में, not everybody does it, but हम इसको फॉलो करने की कोशिश करते हैं। तो ये अब एक स्टैंडर्ड बना दिया गया है। According to this standard length को जो आपकी फंडामेंटल यूनिट है उसको हम नापेंगे मीटर में। सो सिस्टम इंटरनेशनल ऐसा यूनिट में हम लेंथ को मीटर में नापेंगे। सिमिलरली मास के लिए किलोग्राम, टाइम के लिए सेकंड, करंट के लिए ampere, temperature kelvin, amount of substance mole, luminous intensity candela हो गया। ये हमारे एसआई यूनिट है। जैसे फॉर एग्जांपल टेम्परेचर है, टेम्परेचर हम डिग्री सेंटीग्रेड में नापते हैं, टेम्परेचर हम फॉरेनहाइट में नापते हैं और केल्विन में भी नापते हैं। तो एक हमें कोई सिस्टम यहाँ पे डिफाइन करना था, हमने यहाँ पे केल्विन को एसआई यूनिट डिफाइन कर दिया है। सो अब सारी कैलकुलेशन हमारी एसआई यूनिट के बेसिस पे होएगी, जितनी अपनी स्टैंडर्ड यूनिट्स हैं वो एसआई यूनिट के बेसिस पे डिफाइन की जाएंगी। सो ये कहलाता है अपना system of units. Now when we talk about, जब हम ये कहते हैं कि हमें एक यूनिट ऑफ मेजरमेंट से दूसरी यूनिट ऑफ मेजरमेंट में अपने को कन्वर्ट करना है चीज़ें, नीट में इस तरह के सवाल पूछ ले जाते हैं। सो, अगर हमें कन्वर्ट करना है तो मैं उसका सिंपल एग्जांपल आपको बताता हूँ। वहां पे हम एक टर्म यूज करते हैं जिसको हम कहते हैं N one U one is equal to N two U two. Alright, so N one U one क्या है, ये आपका न्यूमेरिकल वैल्यू, ये यूनिट, ये न्यूमेरिकल वैल्यू, ये यूनिट है आपकी। से फॉर एग्जांपल मेरे पास एक रॉड है, रॉड लगभग इतनी लंबी है और उसकी वैल्यू है वन मीटर, तो ये आपकी लेंथ हो गई कि उसकी लेंथ वन मीटर है। नाउ इसी को अब मुझे सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है। मैं चाहता हूँ ये जानना कि ये जो लेंथ है आपकी वन मीटर में सेंटीमीटर में कितनी आएगी। सो, ये आपकी एन वन, ये आपकी एन टू हो गई। आ, जब हम यूनिट की बात करते हैं तो यूनिट आपका आ, इस वाले केस में you one तो आपका मीटर हो गया, सेकंड यूनिट में जब हम कन्वर्ट कर रहे हैं वो आपका सेंटीमीटर होएगा और ये कन्वर्जन हमें पता है कि एक मीटर आपका सौ सेंटीमीटर के बराबर होएगा। सो हम इसी को लिख सकते हैं length this will be equal to hundred centimetre. So this called N one U one N two U two, ये आपका कन्वर्जन हो जाएगा। एक और बहुत ही सिंपल एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम इसमें बात करें, हाँ, जैसे फोर्स है अपना, फोर्स मुझे दिया हुआ है टेन न्यूटन फोर्स है, ठीक है। अब इस टेन न्यूटन फोर्स को एक काम करते हैं सिंपल, उसके लिए आ, इसको हम वन न्यूटन ही कह लेते हैं।
So one newton force है। नाउ इस वन न्यूटन फोर्स को ये अभी देखेंगे तो अपना एसआई यूनिट या फिर एमकेएस में डिफाइंड है। So this in SI unit और इसकी जो अगर हम यूनिट डिफाइन करेंगे तो जो आपका फोर्स है उसको हम लिखते हैं force one newton will be equal to mass multiplied by acceleration. मैं आपके लिए बिल्कुल ही सिंपल तरीके से कर रहा हूँ इसको। This will be equal to mass one mass multiplied by acceleration को आप लिख सकते हैं one metre per second square. ये आपका uh, एक काम और करते हैं, मास को भी यूनिट चेंज कर लेते हैं यहाँ पे। So let's call this kilogram. So one kilogram one metre per second square ही हो जाएगा। तो एक किलोग्राम को एक मीटर एक सेकंड एक सेकंड में चलाने के लिए जितना फोर्स चाहिए उसको आप वन न्यूटन कहेंगे। नाउ इसी को अगर हमें कन्वर्ट करना हो अब सीजीएस में, so now we want to convert this into CGS system. CGS में आएगा, ये हो जाएगा आपका सेंटीमीटर और ये हो जाएगा आपका ग्राम और सेकंड तो सेकंड ही रहेगा। ना उस केस में अगर हम इसे कन्वर्ट करेंगे तो आपका जो फोर्स है उसको जब हम एन वन you one लगाएँगे यहाँ पे, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं वन किलोग्राम जो है उसको आप लिख सकते हैं this will be equal to thousand gram. So आपका एक kilogram is equal to thousand gram हो गया, multiplied by one metre, so one metre will be equal to hundred centimetre divided by second square. Now क्योंकि हमने सेकंड की यूनिट चेंज नहीं की है, एम के एस या एस आई में और ये सी जी एस में सेकंड ही था, सो वो सेम वैल्यू रहेगी। So now if you calculate this, so ये आपकी uh, पहले तो एन वन uh, ये आप कह सकते हैं ये एन वन you one था, इस बार हमने uh, यहाँ पे एन टू और ये आपकी न्यूमेरिकल वैल्यू चेंज कर दी, साथ के साथ हमने यूनिट भी चेंज कर दी। So now this will be equal to एक दो तीन चार पाँच, so this will be equal to ten to the power five gram centimetre per second square. So आपका एक न्यूटन इतने ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। ना इसको हमने हिस्टोरिकली एक और वर्ड यूज किया था जिसको हमने कह दिया था dyne. So this is how we convert finally. So हम कहते हैं force one newton is equal to ten to the power five dyne. So ten to the power five जो है ये आपका कन्वर्जन रेशियो हो गया। तो अगर आपके बाद डायरेक्टली आपको एक न्यूटन को डाइन में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पे N one U one N two U two आप ये डायरेक्टली यूज कर सकते हैं। और अगर कोई रैंडम यूनिट आए या कोई ऐसी आए जो कि उतनी कॉमन नहीं होती, पॉपुलर नहीं है, सो आप ये अगेन सेम मेथड अप्लाई कर सकते हो। इसको यूज करके हम यहाँ पे एक यूनिट से दूसरे यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। I hope ये चीज़ आपको समझ में आई। राइट, नेक्स्ट बात करते हैं डायमेंशनल एनालिसिस की। Now exam point of view से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है हमारे नीट के एग्जाम के लिए, तो स्पेशली इस टॉपिक पे बहुत अच्छे से ध्यान देना। सो हम ये कह रहे हैं dimensional analysis. So say for example हम ये कहते हैं कि कोई एक फिजिकल क्वांटिटी है, लेट से उसको ए कह लेते हैं हम, ए अपनी कोई फिजिकल क्वांटिटी है, रैंडम हमने वो क्वांटिटी ले ली, and this is equal to let say five उसके डायमेंशन ले लेते हैं या यूनिट ले लेते हैं उसकी kilogram multiplied by metre multiplied by second square. ऐसी कोई क्वांटिटी फिजिक्स में होती नहीं है, but randomly we have created something, ठीक है। ये अपनी फिजिकल क्वांटिटी हो गई। तो सबसे पहले हम कहते हैं कि कोई भी जो मैथमेटिकल ऑपरेशन करते हैं वही सेम मैथमेटिकल ऑपरेशन जो न्यूमेरिकल वैल्यू के साथ होएगा, सेम ऑपरेशन आपका यूनिट्स के साथ और डायमेंशन के साथ भी होएगा। से फॉर एग्जांपल अगर हमने एक और क्वांटिटी डिफाइन की b, which is let's say equal to a square. So अब ये b की वैल्यू ए स्क्वायर के बराबर है, what that means is इसकी वैल्यू हो जाएगी फाइव का स्क्वायर जो कि ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, multiplied by kilogram metre second square का स्क्वायर। राइट, तो ये आपने जो मैथमेटिकल ऑपरेशन आपने यूनिट के साथ न्यूमेरिकल वैल्यू के साथ किया है वही यूनिट के साथ होएगा। अगर मान लो कोई एक और क्वांटिटी सी है which is defined as one by A, so इसका मतलब है ए जो है आपकी वन बाय ए हो जाएगी, तो सी की वैल्यू हो जाएगी one by five multiplied by kilogram to the power minus one, metre to the power minus one, second to the power minus two. हमने इस पूरे के ऊपर माइनस वन की पावर लगा दी। सो जो मैथमेटिकल ऑपरेशन न्यूमेरिकल वैल्यू के साथ हुआ है, सेम ऑपरेशन आपका यूनिट के साथ होएगा। uh, एक और एग्जांपल ले लेते हैं, let's say d is equal to under root of a. So d की वैल्यू हो जाएगी अंडर रूट ऑफ फाइव और multiplied by kilogram to the power half, mass to the power sorry m to the power half metre multiplied by second to the power one हो जाएगा ये, राइट। सो इसके ऊपर आपने अंडर रूट फाइव किया है तो सेम के जी मीटर और सेकंड स्क्वायर के साथ भी आप वन बाय टू कर देंगे। So this is how we do dimensional analysis. ये वन ऑफ द पार्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको ध्यान रखना। ऑलराइट, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट आता है अपना डायमेंशनल एनालिसिस का, which says कि अगर हम दो क्वांटिटीज को ऐड कर सकते हैं या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, सो वो सिर्फ और सिर्फ तभी पॉसिबल है जब दोनों की यूनिट एंड डायमेंशन आपकी सेम हो। So what that means is how अगर हम कह रहे हैं let's say C is equal to A plus B, ये दो quantities A plus B add करके आप सी बना रहे हैं, सो उस केस में ए, दोनों की जो क्वांटिटी है आपकी ए और बी, उनकी यूनिट्स और या फिर डायमेंशंस की जब हम बात करेंगे so they have to be same, वो दोनों सेम होने चाहिए, तभी आप उनको प्लस या माइनस कर सकते हैं। अगर इनके डायमेंशन सेम नहीं है तो फिजिक्स में हम उनको ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम पाँच मीटर को चार किलोग्राम में ऐड नहीं कर सकते, दोनों की यूनिट सेम होनी ज़रूरी है। राइट, नेक्स्ट चीज़ जो है आपकी यहाँ बड़ी इंपॉर्टेंट वो, वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आपके फिजिक्स के सवाल सॉल्व करने में, वो है कि हम कहते हैं dimensionally LHS should be equal to RHS. Physics में ऐसी कोई इक्वेशन नहीं है, ना है ना होगी, जो डायमेंशनली आपके लेफ्ट हैंड साइड के डायमेंशन और राइट हैंड साइड के डायमेंशन जिसके सेम ना हो, they have to be same. तो हर आपकी फिजिक्स में जो भी इक्वेशन बनेगी, जो भी physical quantities left hand side में राइट हैंड साइड में आएंगी, उनकी डायमेंशनल लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड की सेम होनी होगी। Alright, so this, this is called dimensional analysis. ये इसके इंपॉर्टेंट पार्ट है, इनको ध्यान रखना, सवाल सॉल्व करने में बहुत हेल्प करते हैं हमारी। Now, uh, after talking about dimensional analysis and after talking about units और dimensions क्या होती है, उनका ब्रीफ इंट्रोडक्शन के बाद, now let's do, uh, one thing, एक काम करते हैं, जितनी फिजिक्स में अपनी क्वांटिटी इलेवंथ और ट्वेल्थ में आपको देखने को मिलेंगी वो आपको पता होनी चाहिए, उनके यूनिट क्या है, उनके डायमेंशंस क्या है। सो वो मैं आपके नोट्स के लिए यहाँ पे शेयर कर देता हूँ। सो this is, uh, one screen, uh, जहाँ पे हमने इलेवंथ की स्पेशली मैकेनिक्स की कुछ, uh, यूनिट्स और डायमेंशन फिजिकल क्वांटिटीज यहाँ लिखी हुई हैं। मैं चाहूँगा एक बार इनको, uh, गौर से आप ध्यान दें और इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लें। रेगुलर क्लास में तो मैं अपनी क्लास में ये सारे क्वेश्चन अपने स्टूडेंट से डिराइव करवाता हूँ। शुरू में तो कहते हैं ये क्या कर रहे हैं, पर एट the same time बात करने के बाद उन्हें कॉन्फिडेंस आ जाता है। ये पता सबको होता है कि ऐसा होता है, बट करता कोई नहीं है, और करता नहीं है इस वजह से आपके नीट में नंबर चले आते हैं। जैसे 2019 में डायरेक्ट आपसे सवाल पूछा गया कि थर्मल कंडक्टिविटी का जो आपका कोएफिशिएंट होता है के, तो उसका आप डायमेंशन बता दें। 2020 में सवाल आया कि आप ये बता दें कि स्ट्रेस के डायमेंशन क्या होंगे। अगर वो डायमेंशन नहीं आते तो आप 4 नंबर जो कि बहुत आराम से आधे मिनट के अंदर अंदर आपको मिल सकते थे वो छोड़ आते हैं, या उससे भी बुरा माइनस वन कराते हैं, वो गड़बड़ हो जाती है। सो ये सारे यूनिट और डायमेंशन आपको कंठस्थ होने चाहिए, आपको याद होने चाहिए। अभी इसका स्क्रीनशॉट लेके आप रख सकते हैं। अ, मैं आपके नोट्स के लिए एक बार रीड आउट कर देता हूँ। सो वेलोसिटी है, वेलोसिटी होगी आपकी मीटर पर सेकंड, इसकी यूनिट होगी, डायमेंशन हो, इसकी हो जाएगी M zero L one T to the power minus one. Similarly आपकी physical quantities acceleration, momentum, impulse, force, pressure, kinetic energy. अच्छा, इसमें जो आपकी ये क्वांटिटीज है फोर्स और एनर्जी, इन दोनों को आपको अच्छे से याद रखना है। डायरेक्ट इसको सवाल सॉल्व करने में हेल्प करता है। तो फोर्स की जो यूनिट है और आपकी एनर्जी की जो, आ, फोर्स की यूनिट जूल और, आ, सॉरी फोर्स की यूनिट न्यूटन और ये जूल, इनकी जो डायमेंशन होती है M L T minus two और M L two, T minus two, ये आपको डायरेक्ट याद होनी चाहिए, because बहुत सारे सवाल सॉल्व करने में फोर्स से ही हम स्टार्ट करते हैं। तो फोर्स का अगर आप या एनर्जी का आप डायमेंशन डिराइव करने लगेंगे तो एक्स्ट्रा टाइम लग जाएगा। तो इनको स्पेशली याद रखना है, याद आपको सारी होनी चाहिए वैसे। आ, उसके बाद हम बात करेंगे पावर की। पावर होएगा आपका जूल पर सेकेंड, सो इसी को अगर आप जूल को सेकेंड से डिवाइड कर देंगे इसकी यूनिट आ जाएगी। Then we have density, mass per unit volume, angular displacement, angular velocity, angular acceleration, moment of inertia, torque और एंगुलर मोमेंटम। ये सब आपको याद होने चाहिए, आपके पास कोई एक्सक्यूज नहीं होगा कि आपको क्यों नहीं आते।
इसी के बाद फर्दर आगे बढ़ते हैं। सो, इसमें हम बात करते हैं force constant spring, spring constant K, gravitational constant G. Again ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जो ये आपके लिए बहुत, बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। फॉर सम रीजन नीट के एग्जाम में ऐसा है कि ये सेम सवाल आपसे 11 बार पूछा जा चुका है। यूट्यूब चैनल पे मैंने अपने आ, आ, करीबन 45-48 साल के नीट के क्वेश्चन सॉल्व कर रखे हैं और उसमें 11 बार आपसे पूछा गया है जी की या तो यूनिट बता दो या इसके डायमेंशन बता दो। तो 11 बार जो सवाल पूछा जा चुका है आपसे नीट में, डायरेक्टली आपको याद होना चाहिए वो, और इसको डिराइव करना भी ऑफकोर्स आपको आना चाहिए। उसके बाद हम बात करते हैं ग्रेविटेशनल फील्ड, जो कि आपका फोर्स पर यूनिट किलोग्राम हो जाएगा। Gravitation potential, surface tension, viscosity आपकी ये हो गया, coefficient of viscosity, surface energy. Notice करना यहाँ पे जो आपका stress, Young's modulus, bulk modulus, shear modulus और मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, ये सब की यूनिट आपकी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है। ये सारे आपके, अगेन इसको प्रेशर नहीं कहेंगे हम, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर आपका प्रेशर या पास्कल भी होता है। सो इन सब की unit newton per metre square है, but it's not pascal. Pascal pressure के लिए ही यूज करते हैं हम। सो ये सब की यूनिट आपकी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है। और नोटिस करना उसका स्ट्रेन जो है और आपका पॉइजन रेशो जो है, ये आपसे डायरेक्ट पूछा जा चुका है। स्ट्रेन और पॉइजन रेशो जो है आपका डायमेंशनलेस क्वांटिटी है। ऑलराइट, चलो नेक्स्ट स्क्रीन है, नेक्स्ट स्क्रीन पे आगे बढ़ते हैं, थर्मल फिजिक्स देखते हैं। वहाँ पे हम बात करते हैं टेम्परेचर टी, उसकी यूनिट आपकी केल्विन है। केल्विन को हम अपना यूनिट और डायमेंशन डिफाइन करने के लिए, क्योंकि टी टेम्परेचर है, टी अगर आपका टी टाइम है, टी टेम्परेचर, कंफ्यूजन ना हो, उसके लिए हम यहाँ पे थीटा वर्ड यूज कर रहे हैं, just for the conceptual clarity. Heat, specific heat, thermal capacity, thermal conductivity जिसकी मैं अभी बात कर रहा था, 2019 में डायरेक्टली आपसे ये पूछ लिया गया था। तो अगर आपको ये पता हो, वॉट पर मीटर पर केल्विन आपका थर्मल कंडक्टिविटी यूनिट होती है, 4 नंबर डायरेक्ट आपके वहां पे आ जाते हैं। Then we have latent heat, gas constant, Boltzmann constant, coefficient of thermal conductivity और Stefan constant, Wien's constant, Planck's constant, और ये आपके वीन्स लॉ वाले कांस्टेंट आ जाते हैं जो हम रियल गैस इक्वेशन के लिए यूज करते हैं। ऑलराइट, ये डायरेक्ट आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट अब क्लास ट्वेल्थ के uh, उस पर चलते हैं। सो क्लास ट्वेल्थ में uh, हम बात करते हैं electric charge, electric current, capacitance, permittivity of free space, dielectric constant. Notice करना ये आपका यूनिटलेस क्वांटिटी है। रेजिस्टेंस, ये आपसे एम्स के एग्जाम में और नीट के एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा चुका है कि रेजिस्टेंस के यूनिट बताओ या उसके डायमेंशन बताओ। तो यूनिट इसका वोल्ट पर मीटर या फिर ओम हो जाएगा और ये आपके डायमेंशन है। अगर आपने ध्यान दिया हुआ है, नोटिस किया हुआ है, खुद डिराइव किया हुआ है, तो 4 नंबर बहुत आराम से आ जाएंगे। Then we have resistance का अगर हम रेसिप्रोकल ले लेंगे उसको हम कंडक्टेंस बोलते हैं, और स्पेसिफिक रेजिस्टेंस या रेजिस्टिविटी है उसका रेसिप्रोकल ले लेंगे उसको हम कंडक्टिविटी कहते हैं। सो ये आपके डायमेंशन है, डायपोल मोमेंट, पोटेंशियल, फ्लक्स वगैरह, इनका स्क्रीनशॉट लेके अपने नोट्स के लिए रख लीजिए, बहुत काम आते हैं ये।
नेक्स्ट मैग्नेटिज्म वाली दुनिया में चलें तो हम बात करते हैं यहाँ पे परमेबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस, आपका self inductance, magnetic flux, magnetic induction B और मैग्नेटिक इंटेंसिटी एच। नोटिस करना इन दोनों के डायमेंशन सेम नहीं है, दोनों के डायमेंशन अलग अलग है, ये आपको पता होना चाहिए। और मैग्नेटिक मोमेंट और आपका रेडबर्ग कांस्टेंट, ये आपके आ, इनके डायमेंशन आपको पता होंगे तो एग्जाम हॉल में बहुत ज़्यादा यूजफुल होएगा आपके लिए। चलो अब इस चैप्टर की कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो जो आपके नीट के प्रीवियस ईयर में और एम्स में कुछ सवाल आए हैं उनको एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं कि एक्चुअली हमारे एग्जाम में सवाल कैसे पूछे जाते हैं। Alright, so let's start with 2020 में जो आपसे सवाल पूछा गया, सवाल था कि डायमेंशन ऑफ स्ट्रेस क्या होंगे। तो स्ट्रेस अभी हमने, अगर आपको इससे पहले जो हमने टेबल देखी थी वो अगर याद है तो आप इसको डायरेक्ट मार्क करके आगे बढ़ सकते हैं, पर आपके नोट्स के लिए, इस वीडियो के पर्पस के लिए लेट मी ड्राइव। सो यहाँ पे जब हम कहते हैं स्ट्रेस, सो हम स्ट्रेस को डिफाइन करते हैं, this will be equal to आपका स्ट्रेस uh, जो होएगा that will be equal to force point area. So stress को आप डिफाइन करते हैं force point area. Now force के जो डायमेंशन है वो आपके हो जाएंगे M L T minus two. मैंने आपको पहले भी कहा था ये आपको फोर्स के डायमेंशन डायरेक्ट लिखने आने चाहिए। डिवाइडेड बाय एरिया, एरिया हो जाएगा आपका एल स्क्वायर, यानी कि जो स्ट्रेस एस है उसके डायमेंशन हो गए आपके M L to the power minus one T to the power minus two, ये आपके हर डायमेंशन हो गए। सो बेस्ड ऑन this हम ये कह सकते हैं कि आपका option number A would be the right answer. ठीक है, फटाफट सॉल्व हो जाएगा अगर आपको डायमेंशनल एनालिसिस ये करना आता है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन 2019 में सवाल पूछा गया हमसे। आ, सवाल है यूनिट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी क्या होएगा। नाउ अगर तो आपको टेबल याद है आप इसका डायरेक्ट आंसर कर सकते हैं, पर let us से हम इसको डिराइव करना चाहें। सो थर्मल कंडक्टिविटी अगर हमें uh, अपना हीट ट्रांसफर का चैप्टर अगर याद है तो वहां पे हम लिखते हैं D Q by D T is equal to K A multiplied by D T by D L. So rate of transfer of heat आपका के आपका थर्मल कंडक्टिविटी है, ए आपका एरिया है और ये टेम्परेचर ग्रेडियंट है। सो, इसी को अगर हम रीअरेंज करें तो हम लिख सकते हैं K will be equal to, सबको इधर ले आते हैं, so this will be equal to D Q by D T multiplied by ये हो जाएगा आपका one by A multiplied by D L by D T. Now इसकी और डी टी जो है ये टाइम नहीं टेम्परेचर है, मल्टीप्लाइड बाय डी टी, राइट। ये टाइम है और ये आपका टेम्परेचर है। नाउ इसको अगर हम यूनिट वाइज देखेंगे, सो के को अगर डायमेंशनली हम देखेंगे या फिर यूनिट वाइज देखेंगे, D Q by D T ये हो गया आपका हीट का ट्रांसफर है। सो हीट इसको आप ले सकते हैं, हीट आपकी हो जाएगी जूल पर सेकेंड, और जूल पर सेकेंड को एक्चुअली हम वॉट लिखते हैं। मल्टीप्लाइड बाय ये एरिया आ गया, सो एरिया की यूनिट हो जाएगी आपकी मीटर स्क्वायर लिख लेते हैं, और डी एल आपका ये हो गया मीटर मल्टीप्लाइड बाय टेम्परेचर है, उसको आप केल्विन लिख लें यहाँ पे, राइट। अगेन ये के केल्विन है, ध्यान रखना, राइट। तो इसको अगर हम लिखेंगे यूनिट में कन्वर्ट करेंगे, जूल पर सेकेंड जो है वो अपना बन जाएगा वॉट, और यहाँ पे एक ये मीटर आपका कैंसल, मीटर स्क्वायर और मीटर कैंसिल होके बन जाएगा आपका डिवाइडेड बाय मीटर, और ये डिवाइडेड बाय केल्विन हो जाएगा। सो बेस्ड ऑन this हम कह सकते हैं कि option number A would be a right answer. So watt per metre kelvin would be, uh, इसकी डिजायर्ड, uh, कंडक्टिविटी की यूनिट होगी आपकी एसआई यूनिट में। I hope ये सॉल्यूशन आपको समझ में आया। ऑलराइट, uh, नेक्स्ट कुछ, uh, क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जहाँ पे हमें कुछ कैलकुलेशन करनी पड़ेगी और नीट में आपके ऐसे सवाल पूछे जाते हैं। डायमेंशनल एनालिसिस में जो जो हमने तीन चीज़ें बात की थी कि कोई भी ऑपरेशन करेंगे वो सब पे होएगा, और कोई भी चीज़ ऐड हो रही हो तो आपके, uh, डायमेंशन सेम होने चाहिए, और अगर, uh, इक्वेशन है left hand side right hand side दोनों के डायमेंशन सेम होने चाहिए, उनके बेसिस पे ये सारे आपके सवाल सॉल्व होंगे। Uh, दो हज़ार चौदह में, 2014 में हमसे सवाल पूछा गया। क्वेश्चन है force F, velocity V and time T are taken as fundamental unit. तो अभी जो हमने फंडामेंटल यूनिट ले रखी है उसके अलावा अगर मान लो ऐसा होता कि हमने फोर्स, वेलोसिटी और टाइम को फंडामेंटल यूनिट माना होता, तो सवाल ये then dimensions of mass क्या होंगे, उसके मास के डायमेंशन हमें फोर्स, वेलोसिटी और टाइम के टर्म में लिखना है। नाउ इस केस में हम चाहते हैं कि मास को हम लिखें, ये आपका जो मास है उसको हम लिखें in terms of force, let's say उसकी पावर ए बना लेते हैं, we velocity जो है उसकी पावर हम बी कह लेते हैं, और टाइम टी उसकी वैल्यू हम सी कह लेते हैं। Now A, B और सी आपकी पावर्स हैं जो आप इन यूनिट्स के साथ एसोसिएट करेंगे। ये नेगेटिव भी हो सकती हैं, जीरो भी हो सकती है, फ्रैक्शन भी हो सकती हैं, ठीक है, वो पॉजिटिव फ्रैक्शन और पॉजिटिव इंटीजर कुछ भी हो सकता है। सो डायमेंशनली अगर हम देखेंगे, हमारा एनालिसिस ये कहता है कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड अपनी डायमेंशन हमेशा बराबर होएगी। Now what that means is left hand side की आपकी डायमेंशन हो गई M one L zero T zero is equal to, अब इसकी डायमेंशन अगर हम देखेंगे आपके राइट हैंड साइड की, सो फोर्स की डायमेंशन हो जाएगी M L T minus two to the power A multiplied by L की डायमेंशन हो गई, सॉरी वेलोसिटी की डायमेंशन हो गई L T minus one, L T to the power minus one multiplied by B multiplied by, यहाँ लिख लेते हैं इसको T to the power C. Alright, इसको जब हम एक्सपेंड करेंगे अपने राइट हैंड साइड को, ये बन जाएगा M to the power A और एल की पावर हो गई, यहाँ पे आ जाएगी ए प्लस यहाँ पे आ जाएगी एल की पावर बी प्लस ये जीरो है। Alright, multiplied by T, T की पावर यहाँ पे हो गई माइनस टू ए, यहाँ पे आ गई माइनस बी और ये आ गया plus C. Now left hand side की अगर डायमेंशन देखेंगे, ये हो गया M to the power one, L to the power zero और T to the power zero. Now left और राइट दोनों की डायमेंशन आपकी सेम होनी चाहिए। इसका मतलब ये है कि अगर हम एम की पावर कंपेयर करेंगे which implies ए की जो वैल्यू है वो आपकी वन आ गई, because left और राइट आपके डायमेंशनली बराबर होना चाहिए। नाउ अगर हम एल की पावर कंसिडर करेंगे तो यहाँ पे हम कह सकते हैं A plus B should be equal to zero, because L की पावर यहाँ जीरो है, यहाँ पे ए प्लस बी है, और क्योंकि ए की वैल्यू आपकी वन है which implies बी की वैल्यू आपकी माइनस वन आ जाएगी। सिमिलरली uh, अगर हम टी की पावर अब देखेंगे यहाँ पे कि टी की पावर को कैसे करें, सो हम यहाँ लिख सकते हैं minus two A minus B plus C should be equal to zero. ना ए की वैल्यू आपकी वन आ चुकी है, बी की वैल्यू आपकी यहाँ पे माइनस वन है, उनको रख देते हैं। सो ये हो गया आपका माइनस टू, बी की वैल्यू आपने माइनस वन रखी, हो गया plus one plus C equal to zero. Now इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस वन, उधर ले जाएँगे जीरो, उधर ले जाएँगे जीरो से वो करेंगे तो वन हो जाएगी, which imply C is equal to one. Now A आपका वन है, बी आपका माइनस वन है, सी आपका वन है, ठीक है। सो इसको यहाँ पे ए, बी और सी की वैल्यू रख के आपको फाइनल आंसर मिल जाएगा। सो ए की वैल्यू वन का मतलब ये है कि एफ की पावर वन जो चारों में है, बी की वैल्यू माइनस वन का मतलब या तो सी या फिर डी में से कोई एक, सी की पावर वन का मतलब ये है कि D would be the right answer. So F minus one and T, ये अपनी डिजायर्ड मास की डायमेंशन हो जाएंगी इस नए सिस्टम ऑफ यूनिट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, 2015 में हमसे सवाल पूछा गया एआईपीएमटी के एग्जाम में, उस टाइम पे एग्जाम को एआईपीएमटी वो कहते थे। क्वेश्चन ये कि if energy E, velocity v and time t are take, uh, chosen as fundamental quantity. So fundamental quantity अगर हमने मान लो एनर्जी, वेलोसिटी, टाइम लिया होता, then dimensional formula of surface tension क्या होएगा? तो सरफेस टेंशन का हमें बताना है डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होएगा। Now again dimensional analysis है, लेफ्ट हैंड साइड की डायमेंशन राइट साइड की बराबर होनी चाहिए। सो let's say हम कह रहे हैं सरफेस टेंशन जो एस है उसको हम कहते हैं this will be equal to E to the power A, दूसरा velocity v to the power B और time t to the power C है। तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड की डायमेंशन हमें बराबर करनी है और ए, बी और सी की वैल्यू निकाल के बताना है इनमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा होएगा। Now surface tension है उसको हमें पता है, हम यहाँ पे लिखते हैं फोर, सरफेस टेंशन का जो हम फॉर्मूला लिखते हैं, सरफेस टेंशन uh, उसको हम लिखेंगे फोर्स पर यूनिट मीटर, ये आपकी फोर्स पर यूनिट लेंथ जो है ये आपकी इसकी सरफेस टेंशन की वैल्यू आती है। सो यहाँ पे सरफेस टेंशन के डायमेंशन आप लिख सकते हैं फोर्स यानी कि M L T minus two multiplied by L to the power minus one, ये तो आपके लेफ्ट हैंड साइड के डायमेंशन हो गए। राइट हैंड साइड के डायमेंशन है, ये एनर्जी हमें पता होना चाहिए। सो ये हो गया M L square T minus two, velocity आप to the power A, velocity लिखेंगे L T minus one to the power B multiplied by, इसको आप लिखेंगे time to the power C. ये आपकी डायमेंशन हो गई। Now left और राइट की अगर डायमेंशन को हम इक्वेट करें, सो लेफ्ट की डायमेंशन हम कह सकते हैं this will be equal to M one L zero T to the power minus two, this will be equal to M, यहाँ पे एम की पावर हो जाएगी ए मल्टीप्लाइड बाय एल की पावर, ये आ गया आपका टू ए, यहाँ से आएगा plus B multiplied by T, T की पावर आ गई यहाँ पे minus two A minus B plus C. ये आपके लेफ्ट और राइट डायमेंशनल वैल्यूज आ गई। ना इसको जब हम डायमेंशनल इक्वेट करेंगे तो ये बात अपने को पता है लेफ्ट और राइट की डायमेंशन इक्वेट होएगी। तो पहली चीज हम यहाँ पे कह सकते हैं implies A will be equal to one, because M की और एम की जो डायमेंशन इक्वेट की तो एम की वैल्यू तो अपनी, अ, बराबर होगी, तो उस वजह से ए की वैल्यू तो वन आ गई। नाउ, अ, अब सेकंड वाले पार्ट को इक्वेट करें तो सेकंड वाले पार्ट में हम ये कह सकते हैं, अ, हम ये कहते हैं two A plus B should be equal to zero. Now A की वैल्यू अपनी वन आ चुकी है, तो इसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि this will be imply B will be equal to, ये हो जाएगा माइनस टू, ये आपकी बी की वैल्यू हो गई, ठीक है। सो ए की वैल्यू आ गई, बी की वैल्यू आ गई, सी के लिए अब आप इसको इक्वेट कर देंगे। सो सी के लिए अब हम यहाँ पे ये करते हैं, सो ये कहेंगे minus two A minus B plus C should be equal to minus two. यहाँ पे बस कैलकुलेशन में मिस्टेक ना हो जाए, ये आप चीज़, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। सो ए की वैल्यू आ चुकी है, सो इसको आप लिखेंगे माइनस टू, बी की वैल्यू माइनस टू है, ये हो जाएगी plus two, plus C would be equal to minus two. Now minus two minus two cancel हो जाएगा, which implies सी की वैल्यू होगी आपकी minus two. Now A one है, बी माइनस टू है, सी माइनस टू है, बस यहाँ पे हमें, अ, राइट ऑप्शन देख लेना है। तो ई की पावर वन यानी कि, अ, ए बी सी में से कोई एक हो सकता है, बी की पावर माइनस टू, अ, यानी कि ए और सी में से कोई है, सी की पावर माइनस टू यानी कि आपका option C is the right answer. अ, कई बार ऐसे सवाल, अ, करने एग्जाम हॉल में थोड़े से लंबे हो जाते हैं, if that is the case, तो अगर आपने प्रैक्टिस कर रखी है तो फिर आपको लंबे नहीं लगेंगे, और इसमें ना इंटीग्रेशन है, ना डिफ्रेंसिएशन है, ना किसी तरह का और लंबी चौड़ी कैलकुलेशन है। अ, बहुत सिंपल से ये सवाल आपके हो जाएंगे, चार नंबर आ जाएंगे, इनकी प्रैक्टिस करके रखना। हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो हज़ार ग्यारह में हमसे सवाल पूछा गया, the density of material in CGS system of unit is four gram, uh, per centimetre cube. ये अपनी डेंसिटी सीजीएस सिस्टम में दे रखी है। Now in a new system of unit, uh, in which हमें दिया हुआ यूनिट ऑफ लेंथ is ten centimetre, तो यहाँ पे जो टेन सेंटीमीटर अपनी लेंथ होगी उसको हमने कोई एल डैश नाम दे दिया, ठीक है। And unit of mass is hundred gram, तो हंड्रेड ग्राम आपका कोई नई यूनिट हमने बना दी है। अ, सवाल है इस नई यूनिट में डेंसिटी का, अ, वैल्यू का वो मेजरमेंट, उसके न्यूमेरिकल वैल्यू क्या होगी। नाउ यहाँ पे हम जो यूज करेंगे हम उसको लिखते हैं N one U one is equal to N two U two. एक न्यूमेरिकल वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय उसकी unit, multiplied by will be same as numerical value multiplied by unit in a different system. तो अपने को ये आपकी डेंसिटी जो है उसको दिया हुआ है फोर, अ, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ये आपका एक यूनिट में है। तो ये आपकी न्यूमेरिकल वैल्यू है, ये यूनिट है। नए सिस्टम में इसकी वैल्यू हो जाएगी एन टू मल्टीप्लाइड बाय जो इसकी यूनिट होएगी। नाउ इस केस में यूनिट आपकी ग्राम पर सेंटीमीटर है क्योंकि उसको हमने चेंज कर दिया है। सो इस ग्राम को हम यहाँ पे लिख सकते हैं, अ, हंड्रेड ग्राम Hundred G dash divided by आपका सेंटीमीटर क्यूब, उसको हमने चेंज कर दिया है टेन सी डैश का क्यूब। सो इन दोनों को अगर हम इक्वेट करेंगे सो एन टू जो है उसकी वैल्यू आ जाएगी फोर मल्टीप्लाइड बाय टेन का क्यूब डिवाइडेड बाय हंड्रेड। सो इधर मल्टीप्लाई हो गया, इससे डिवाइड हो गया, एन टू की आपकी वैल्यू आ जाएगी। आ, इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये ऊपर बनेगा थाउजेंड डिवाइड बाय हंड्रेड होकर टेन बचेगा, यानी कि एन टू की जो वैल्यू है, जो नई यूनिट में न्यूमेरिकल वैल्यू आपकी डेंसिटी आएगी, that will be forty. Hence option number B forty would be the right answer. I hope ये सोल्यूशन आपको समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन 2016 में हमसे सवाल पूछा गया कि dimensions of one by epsilon naught E square where epsilon is permittivity of free space and E is the electric field क्या होंगी। चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं। ना ये बात अपने को पता होनी चाहिए, अगर हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक का चैप्टर या फिर हमने ई एम वेव्स का चैप्टर पढ़ा हुआ है, सो ये जो आपकी क्वांटिटी है जिसको आप कहते हैं one by two epsilon naught E square, ये एक्चुअली क्वांटिटी होती है जिसको आप कहते हैं एनर्जी डेंसिटी। ऑलराइट, एनर्जी डेंसिटी का मतलब ये है कि इसकी जो आपकी क्वांटिटी है इसको ईडी कह लेते हैं, इसकी वैल्यू हो जाएगी आपकी एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम। ऑलराइट, तो इसके अगर डायमेंशंस की बात करेंगे तो इसके डायमेंशन हो जाएंगे एनर्जी, मैंने आपको पहले भी कहा था एनर्जी और फोर्स के डायमेंशन आपको ध्यान होने चाहिए। इसके डायमेंशन हो जाएंगे M L square T minus two और डिवाइडेड बाय वॉल्यूम कर रहे हैं, so volume is length into length into length, so इसके डायमेंशन हो जाएंगे आपके एल क्यूब। और इसका जब हम सॉल्व करेंगे तो एनर्जी डायमेंशन, एनर्जी डेंसिटी के डायमेंशन हो गए M L to the power minus one T to the power minus two. ये आपका डायरेक्ट इससे आंसर आ जाएगा। सो बेस्ड ऑन this हम कह सकते हैं कि option number B would be a right answer. ये आपके एनर्जी डेंसिटी के डायमेंशन होंगे। इस केस में अगर आपको क्वांटिटी पता है तो एप्सिलॉन not की इलेक्ट्रिक फील्ड की डायमेंशन लेके आने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो पूरी अंडरस्टैंडिंग ऑफ फिजिक्स हमें डायमेंशनल के सवाल सॉल्व करने में एनीवे बहुत हेल्प करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन से dimensions of mu naught epsilon to the power minus one by two क्या होंगे। नाउ ये बात अपने को पता है कि हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के चैप्टर में, ई एम वेव्स के चैप्टर में पढ़ते हैं। मैं इसको जब हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक, जब हम पढ़ेंगे रे ऑप्टिक्स, जब हम पढ़ेंगे मैग्नेटिज्म एमईसी, तो तीनों चैप्टर में भी मैं एक बार इसको रिवाइज करवाता हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़ आपको पता होना है कि हम यहाँ पे कहते हैं speed of light C that will be equal to under root of mu naught epsilon naught. तो ये जब हम हमसे पूछा जा रहा है इसकी डायमेंशंस क्या होंगी, सो इसकी डायमेंशन is nothing but जो आपकी स्पीड ऑफ लाइट की डायमेंशन होगी। और स्पीड ऑफ लाइट की जब हम बात करते हैं उसकी dimension L T minus one होता है। ये आपकी आ, किसी भी स्पीड या वेलोसिटी के डायमेंशन होंगे। So based on this option number B would be our right answer.
Now next question. Question says which uh, two of the following five physical parameters have the same dimension. तो हमें पांच चीजें दे रखी है, energy density, refractive index, dielectric constant, Young modulus और मैग्नेटिक फील्ड। हमें बताना है इनमें से कौन सी दो हैं जिनके डायमेंशन सेम होंगे। कॉम्बिनेशन दे रखा है B D, A D, C E या फिर ए ई। नाउ इस केस में अगर आपको डायमेंशन वाली टेबल ध्यान है, ये बात अपने को पता होगी कि एनर्जी डेंसिटी और नहीं, not energy density, हाँ, डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट और रिफ्लेक्टिव इंडेक्स जो है, ये दोनों आपके डायमेंशन लेस क्वांटिटी होंगी, तो इन दोनों का भी डायमेंशन आपका सेम सेम होएगा। लेकिन इंटरेस्टिंग पार्ट इस सवाल के बारे में है कि बी और सी आपके चार ऑप्शन में है ही नहीं। तो आप सवाल पूछा है which two of the following have the same dimension, answer आपका बी सी भी हो सकता है, लेकिन क्योंकि नीट का एग्जाम है, यहाँ पे सिंगल करेक्ट आता है, तो बी और सी आपको दिया ही नहीं हुआ है, सो uh, ये आप चूज कर नहीं सकते। अब हमें यहाँ पे चेक करना पड़ेगा यंग मॉडुलस, एनर्जी डेंसिटी और मैग्नेटिक फील्ड की डायमेंशन। Now energy density की डायमेंशन अगर आप देखेंगे तो पहली जो क्वांटिटी आपकी ए, उसे आपको लिखेंगे एनर्जी डेंसिटी, यानी कि energy per unit volume. Energy हो गया आपका M L two T minus two divided by L cube, और इसके डायमेंशन जो है ये हो जाएंगे M L to the power minus one T to the power minus two, ये आपके एनर्जी डेंसिटी के डायमेंशन आ गए। यंग्स मॉडुलस के डायमेंशन देखेंगे, जो आपकी क्वांटिटी डी है वो यंग्स मॉडुलस के डायमेंशन होते हैं आपके newton per metre square, newton per metre square ये आपकी यूनिट होती है उसकी। न्यूटन होएगा आपका M L T minus two divided by metre square, यानी कि एल टू यानी कि हो गया M L minus one T minus two. Notice करेंगे तो इसके और इसके दोनों के डायमेंशन आपके सेम हो गए, हेंस एनर्जी डेंसिटी और यंग्स मॉडुलस इनके सेम डायमेंशन है, तो A D would be a right answer. चार ऑप्शन देखेंगे तो option number C A D would be a right answer. Now एक चीज आपको मार्क करते हुए ध्यान रखना है, यहाँ पे हमने देखा A D A D A D, दिमाग में ए डी ए डी चलता है, लोग बहुत बार ओ मार मार्क करते हुए ए या डी मार्क कराते हैं और आपका सब कुछ सही करने के बाद भी आंसर गलत आ सकता है और माइनस वन हो जाएगा। सो ध्यान रखना ए और डी ऑप्शन यहाँ पे जो है वो आपका सी एक्चुअली करेक्ट ऑप्शन होएगा, तो इसको ध्यान रखना। So C A and D would be our right choice for this particular problem. Next question. Question says dimensions of resistance in electrical uh, circuit in terms of dimension of uh, हमें बताना है mass, length, time and current, जो अपनी बेसिक फंडामेंटल यूनिट होती है, तो आर को हम कैसे एक्सप्रेस करेंगे उनके टर्म में, और ये चार ऑप्शन अपने को दिए हुए हैं ना। सेम सवाल आपसे एम्स का जब एग्जाम होता था उसमें भी पूछा हुआ है, और ये सेम सवाल आपका मेंस में भी पूछा हुआ है, नीट में भी पूछा हुआ है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हुआ है। और अगर आपको पहले टेबल याद है तो आप डायरेक्ट इसका आंसर मार्क कर सकते हैं, नहीं तो एग्जाम हॉल में क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। सो, यहाँ पे हम लिखेंगे रेजिस्टेंस, ओम्स लॉ को यूज करेंगे तो हम लिख सकते हैं R will be equal to, और ओम्स लॉ कहता है V is equal to I R, यानी कि resistance R will be equal to वी बाय आई. तो एक तो आई डायरेक्ट आ गया, आई के टर्म में ही अपने को यहाँ पे रेजिस्टेंस के डायमेंशन बताने हैं। ना वी जो है, वी होता है वोल्ट। वोल्ट को अगर आप देखोगे तो वोल्ट को हम कन्वर्ट कर सकते हैं यहाँ पे। हम ये कहते हैं कि एक कोई पार्टिकल है, उसको आपने मान लो वी वोल्ट से एक्सेलरेट किया है तो उसकी जो एनर्जी आ जाएगी उसके अंदर that will be equal to Q V, right. Q V आपकी उसकी एनर्जी हो जाएगी। Uh, कितनी एनर्जी हमने उसको प्रोवाइड की है अगर हमने क्यू चार्ज को यहाँ से uh, भेजा है तो, ठीक है। तो इसका मतलब है यहाँ पे इसके बेसिस पे हम लिख सकते हैं V will be equal to आपकी एनर्जी डिवाइडेड बाय चार्ज, यहाँ पे लिख सकते हैं इसको। उसको अगर हम यहाँ पे इंसर्ट कर दें तो resistance will be equal to, ये आपके V को हम यहाँ पे लिख रहे हैं energy E divided by I multiplied by Q। Now इसी को अगर हम टाइम से मल्टीप्लाई कर दें और टाइम से डिवाइड कर दें तो ये टर्म जो है ये आपकी आई बन जाएगी, चार्ज पर यूनिट टाइम आपका करंट होता है। सो आपका जो रेजिस्टेंस है उसकी वैल्यू आ गई, या यूनिट की अगर बात करें तो ये हो गया एनर्जी डिवाइडेड बाय करंट का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय टाइम। बस यहाँ पे इनकी इंडिविजुअल डायमेंशन रख देंगे, अपने को फाइनल आंसर मिल जाएगा। सो, इसकी डायमेंशन, एनर्जी की डायमेंशन होती है M L square T minus two divided by I square dimensionally multiplied by यहाँ पे टी आ जाएगा। सो आर की फाइनल डायमेंशन हो गई M L two T minus three I minus two, ये आपकी आर की फाइनल डायमेंशन हो गई। बस यहाँ पे ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा सही है, तो M L square T minus three और I minus two, that means option number D would be our final right answer. I hope ये चीज़ें आपको समझ में आई। और यूनिट डायमेंशन का चैप्टर जो है बहुत ही आसान चैप्टर है, इसको प्रैक्टिस कीजिएगा, एक सवाल इसमें से पक्का आ रहा है। है चलो, I wish you all the best.